ये सिरफ पांच उंगली का खेल है आप CAA, NRC, NPR और सोचते होंगे ये खेल क्या है? इतने सबशब्द हैं, समझ नहीं आता, वैसे बड़ा साधारन सा खेल है मैं आपको समझा देता हूँ, ये सिरफ पांच उंगली का खेल है पांच उंगली की यात्रा समझ लीजिए, ध्यान से समझिएगा और पिर समझाईएगा भी दूसरों को ये यात्रा शुरू होगी सबसे छोटी उंगली से, बड़ा साधारन सा काम होगा अप्रेल के महीने में आपके घर कोई आएगा, सरकारी करमचारी हो सकता है, स्कूल के टीचर कोई आएगा कहेंगे हमें आपके घर सिर्फ गिंती करनी है कितने लोग रहते हैं बस नाम पूछेंगे, कब पैदा हुए ये पूछेंगे, ये भी पूछेंगे कि आपके माता पिता चाहे हैं या नहीं है अभी, वो कहां पैदा हुए थे, कब पैदा हुए थे, आधार कार्ड का नंबर मांगेंगे, ड्राइविंग लाइसेंस मांगेंगे, कोई प्रमान न डी वाली उंगली है, डी क्यों? क्योंकि आपके घर से जब एक बार ले जाएंगे लिखके, उसके बाद तहसीलदार के दफ्तर में, किसी सरकारी दफ्तर के अंदर, कुछ टाइम बाद, हो सकता है कुछ बहीने बाद, चुप चाप से उस लिस्ट का मुल्यांकन किया जाएग और कोई सरकारी करमचारी उस लिस्ट में कुछ नामों के आगे डी लिख देगा, डी का मतलब डाउटफुल, डाउटफुल का मतलब संदेहास्पद, जिस पर शक है, किस बात का शक है? कि ये भारत के नागरिक दरसल है नहीं, भही कैसे फैसला होगा? कानून में कहीं नही लिखा कैसे फैसला होगा? हो सकता है आप अपने माता पिता की आयू नहीं बता पाएं हो, कहां पैदा हुए है नहीं बता पाएं हो, हो सकता है आधार कार्ड आपके नाम से इशू हो लेकिन आपके पास नंबर ना हो, कुछ भी हो सकता है. किसी भी आधार पे D लगा दिया जिन लोगों के नाम के आगे D लगा होगा, समझ लीजिए आपके महले में 500 लोग हैं, 1000 लोग हैं, उन में से 50 के नाम के आगे D लग गया, उन 50 लोगों को चिठी आएगी, पूरे परिवार में नहीं, हो सकता है परिवार में बहु को चिठी आए, बेटे को ना आए, बाप के नाम चिठी आए, पोते के नाम चिठी ना आए, कुछ लोगों के नाम चिठी आएगी और उन्हें कहा जाएगा, notice दिया जाएगा, अब आप साबित कीजिए कि आप भारत के नागरिक हैं. कैसे साबित करेंगे, सरकार ने आज तक नहीं बताया, हमारे पास सिरफ एक असाम का उधारने जहाँ पहले हुआ है NRC, और वहां क्या हुआ था, ना अधार कार्ड माना गया, ना राशन कार्ड माना गया, ना वोटर लिस्ट में नाम माना गया, कहां नहीं यह सब नहीं चले साधारन लोग कहां से जुटाएंगे प्रमारपत, इसके आधार पे उन में से कुछ लोगों जो अपने प्रमारपत नहीं दे पाएंगे, उनका मामला चौथी उंगली पे पहुँच जाएगा, यह चौथी उंगली है, Foreigners Tribunal की, यानि कि कहा जाएगा उस पचास में से समझ जली दे, 10 लोग बच गए, जो प्रमारपत नहीं दे पाएंगे पास कागज नहीं है, 15 लोग बच गए, उनको कहा जाएगा आपको आखरी मौका दिया जा रहा है, यह उंगली आखरी मौके के उली है, आखरी मौका दिया जा रहा है, Foreigner Tribunal है, विदेशियों की अदालत है, अब उसमें जाके आप साबित कीजिये कि आप विदेशी है के नहीं है, अगर मुसल्मान हैं तब तो कोई चांस ही नहीं है, क्योंकि यहाँ अब CAA का खेल शुरू हो जाए, अगर मुसल्मान हैं आपको विदेशी माना गया है, तो अब आप तो विदेशी हैं हैं, चाहे आपके बाप दादा यहाँ पे 500 साल से, 1000 साल से रहते आ रहे हैं, अगर मुसल्मान नहीं भी हैं, तो पता है क्या है, आपको यह साबित करना पड़ेगा, कि आप बंगला देश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान से आएं, अब आप सोचिए, बिहार यूपी में रहने वाले नेपाल की तराई में रहने वाले लोग, चलंका के पास तमिलाडू में रहने वाले लोग, कहां से साबित करेंगे, भाई कि हम पाकिस्तान से आएं, बंगला देश से आएं, अफगानिस्तान से आएं, अगर साबित आप नहीं कर पाए, जो लोग भी साबित नहीं कर पाए वो लोग विदेशी घोशित हो जाएंगे और मामलाब चौथी उंगी से अब अंगूठे पे पहुंच जाएगा अंगूठे तले दबने वाला यह है डिटेंशन सेंटर डिटेंशन सेंटर का मतलब जेल विदेशियों के लिए बनी हुई खास जेल भारत सरकार इसके नियम बना चुकी है डिटेंशन सेंटर असाम में बन चुका है करनाटका में काम करना शुरू कर चुका है बाकी दस राज्यों में बन रहे हैं डिटेंशन सेंटर जिस व्यक्ति के पुरुख है पता नहीं कब से यहां पे रहते आ रहे होंगे उसे अपनी ही मिट्टी में विदे में से दो लोग डिटेंशन सेंटर में बंद होगे। क्या ये चाहते हैं? अगर नहीं चाहते हैं, तो इस रोकने का एक ही तरीका है। ये पांच उंगली का खेल कैसे रुकेगा? जैसे ही पहली उंगली मोड़ने की कोशिश हो, आप पांचों उंगलियां कर लीजिए बंद, मुठी लीजिए कस और उठा दीजिए अपना हाद, विरोध करना होगा। यानि की जब पहली उंगली उठे NPR वाली, NPR का पायकॉट करना होगा। पूरे देश में जो नागरिक्ता संशोधन के बारे में आंदोलन चल रहे हैं, उन सब ने मिलके कॉल दिया है, हम भारत के लोग, We the People of India, जो देश के 120 से ज़्यादा संगठनों ने कठा होके बनाया है, सब ने कहा है कि NPR का बायकॉट करें, यानि कि जब आपके घर में कोई टीचर आए, कोई सरकारी करमचारी आए, NPR का डेटा लेने, प्यार से बात कीजिए, इससे बुरा बात करने की जरूरत नहीं है, पानी पिलाएए, चाय पिलाएए, नमकीन भी खिलाएए, नमक खिलाना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये सम्मिधान का नमक खाते हैं, याद दिलाना है, ये करमचारी इस देश के करमचारी हैं, किसी पार्टी के नहीं है, सब कुछ दीजिए, प्यार से कीजिए, लेकिन कागज नहीं लिखवाएंगे। कागज में कोई सूचना नहीं देनी है। क्योंकि एक बार सूचना दी, फिर मामला आपके हाथ से बाहर है। कागज नहीं लिखवाएंगे। और अगर वो कहें कि ये तो कानून है, आपको करना पड़ेगा। उन्हें प्यार से कहिए, मास्टर जी, आपके बड़ी इज़त करते हैं। लेकिन क्या करें? माहत्मा गांधी की इज़त थोड़ा ज़्यादा करते है। इस देश के राष्ट पिता ने कहा था कि अगर कोई असमविधानिक अन्याएपून कानून है, उसका विरोध करना हमारा अधिकार ही नहीं, हमारा करतव्वे भी है, हमारा हक भी है, हमारा फर्ज भी है। इसी रास्ते पे हमें चलना होगा, याद रखिए, हम सम्विधान बचाने निकले हैं। एक हाथ में तिरंगा, दूसरे में सम्विधान, मन में अहिंसा और जन गण मन का गान। इसी रास्ते पे हमें चलना है, के लड़ाई में हम लड़ेंगे और निश्चित जीतेंगे।